एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं कि कैट एलियन कैप्टन डुओ और जियाओ रुई को एक साथ देखकर सैड होता है और वो उन्हें अलग करने की कोशिश नहीं करता और वहां से गिव अप करके रोते हुए जाने लगता है। जाते जाते वो कैप्टन डुओ को बताता है कि मैं तुम्हारे लिए एक शिप छोड़ रहा हूँ, तुम्हारा जब वापस मेरे पास आने का मन करे तो तुम आ सकते हो। इतना कहकर वो वापस अपने प्लेनेट चला जाता है। इसके बाद कैप्टन डुओ और आबू दोनों इसी मैटर को डिस्कस करने में बिजी होते हैं। तभी वहाँ किंगफेंग के साथ जियाओ रुई भी आती है। वो आबू को वहाँ देखकर उस पर अपने फादर के मर्डर का इल्जाम लगाती है। इस पर किंगफेंग उसे बताता है कि आबू ने तुम्हारे फादर को नहीं मारा, बल्कि उनका असली मर्डरर जंगली है। वो उसे जंगली का वॉलेट भी दिखाता है जो उसे क्राइम सीन से मिला था। ये सारी बातें बाहर खड़ा जियाओ सैंग सुन लेता है और उसे जंगली के ऊपर बहुत गुस्सा आता है। फिर वो शाम को जंगली के रूम में उसे मारने जाता है, पर सही टाइम पर प्रिंस लीफू और जियाओ रुई आकर बात को संभाल लेते हैं और जंगली से माफी मांगते हुए जियाओ रुई अपने भाई को लेकर वहां से चली जाती है। इधर किंगयुन आबू से मिलने उसके रूम में जाती है पर वहां आबू नहीं होती। जियांग उसे बताती है कि प्रिंसेस थोड़ी देर में एकेडमी से वापस लौट आएंगी, तब तक आप इंतजार कर लीजिए। इतना कहकर वो किंगयुन के लिए कुछ खाने पीने की चीजें लेने चली जाती है। तभी किंगयुन को एक बॉक्स नजर आता है जिसके अंदर उसे वो पेपर मिल जाता है जिस पर आबू ने किंगफेंग के नाम पर रेड क्रॉस लगाया था। वो उसे देखकर डर जाती है और उसे लगता है कि शायद ये नान जाओ की प्रिंसेस यहाँ किंगफेंग को मारने के लिए आई है। वो इस बात को तुरंत क्वीन मदर से जाकर बता देती है। इधर आबू जब एकेडमी से वापस आती है तो वो गार्डन में एक टावर नुमा चीज देखती है जो कि उसे सस्पिशियस लगती है, पर फिर भी वो उसे इग्नोर करके अपने रूम में आती है तो वहाँ अपने बॉक्स को ओपन पाकर वो घबरा जाती है। तभी जियांग आकर उसे किंगयुन के आने के बारे में बताती है। तभी एक ऑफिसर आबू के पास आकर बताता है कि उसे क्वीन एम्प्रेस ने बुलाया है। आबू जब वहां जाती है तो क्वीन एम्प्रेस काफी गुस्से में होती हैं और उस पर चंगान कैपिटल आकर पैलेस वालों के खिलाफ साजिश करने का इल्जाम लगाती हैं। इस पर आबू गुस्से में अपनी ईंट निकाल लेती है, पर क्वीन मदर उसे उसी पोजीशन में रस्सियों से बंधवा देती हैं। मामला बिगड़ता देख जियांग सीधा जंगली के पास जाती है और उसे पूरा मैटर बताकर आबू की हेल्प करने के लिए कहती है। इधर क्वीन एम्प्रेस आबू को लोहे की रॉड से जलाने की पनिशमेंट देती हैं। इस पर किंगयुन का दिल नरम पड़ता है और वो क्वीन से आबू पर थोड़ी मर्सी दिखाने के लिए कहती है, पर क्वीन नहीं मानती और दोबारा ऑफिसर को उसे जलाने का ऑर्डर देती हैं। पर सही टाइम पर वहां जंगली आ जाता है और वो क्वीन मदर को समझा बुझाकर आबू को वहां से ले जाता है। वो आबू से बातें करने की कोशिश करता है, पर आबू उसकी कोई बात नहीं सुनती और उसे बचने के लिए वापस सीधा एकेडमी पहुंच जाती है। वहां किंगफेंग मौजूद होता है और उसे आबू के पीछे जंगली को देखकर गुस्सा आता है। जंगली किंगफेंग को पैलेस में हुए इंसिडेंट के बारे में बताता है तो किंगफेंग कहता है कि आबू जब तक एकेडमी में रहेगी तब तक इसको प्रोटेक्ट करने की जिम्मेदारी मेरी है।
इतना कहकर वो जेंगली को वापस भेज देता है। इधर फेक डोंग गुआन लीफू को किंग के बर्थडे पर गिफ्ट के तौर पर एक टावर बनवाने के लिए सजेस्ट करता है। वो लीफू को बताता है कि इस टावर से पूरे चंगान कैपिटल को एनर्जी मिलेगी। वो लीफू से ये भी कहता है कि हम किंग के बर्थडे के दिन ही प्रिंस जंगली के गिफ्ट को एक्सचेंज करके उसे फंसा देंगे, जिस पर किंग खुद ही उसे पनिशमेंट देकर रास्ते से हटा देंगे। हमें ये काम जियाओ सैंग से करवाना चाहिए, क्योंकि वो इस काम को करने के लिए सबसे अच्छा बंदा साबित होगा। बेवकूफ लीफू उसकी कई सारी बातों पर एग्री हो जाता है। इधर किंग फेंग आबू को पोर्क बेली स्टू बनाकर देता है तो आबू उसे एक बार में ही खा जाती है। किंग फेंग उससे अपने पिछले बिहेवियर के लिए माफी मांगते हुए उस दिन मिनिस्टर जियाओ के बारे में जो कुछ भी हुआ वो सारी बातें पूछता है। आबू उसे उस दिन का पूरा इंसिडेंट बता देती है। वो उसे अवेयर करती है कि जंगली को पता चल चुका है कि तुम भी उसके ब्रदर हो, इसलिए वो नहीं चाहता कि तुम उसकी पोजीशन पर क्लेम करो। किंगफेंग कहता है कि फिर तो हमें और भी ज्यादा केयरफुल रहना होगा। इधर जियाओ रुई गुस्से में अपने भाई को रस्सियों से जकड़कर बंदी बना देती है और उसे कहीं भी आने जाने से मना करके वहां से चली जाती है। इधर कैप्टन डुओ आबू के पास आकर उसे बताते हैं कि किंग ने नेक्स्ट डे उसके लिए स्वयंवर रखा है, जिसमें कई कंट्री से प्रिंस आने वाले हैं। ये सुनकर आबू परेशान हो जाती है, क्योंकि स्वयंवर में किंगफेंग के पार्टिसिपेट करने के चांसेस कम थे, क्योंकि वो लोगों की नजरों में प्रिंस नहीं था। आबू के स्वयंवर की खबर किंगफेंग तक भी पहुंचती है, तो वो तुरंत किंग के पास जाकर इस स्वयंवर में पार्टिसिपेट करने की रिक्वेस्ट करता है। इस पर पहले तो किंग नहीं मानते, पर फिर वो उसकी और उसके फादर की लॉयल्टी को देखते हुए उसे स्वयंवर में पार्टिसिपेट करने की इजाजत दे देते हैं। नेक्स्ट डे स्वयंवर होता है, इसमें लीफू, जेंगली और किंगफेंग समेत कई कंट्रीज के प्रिंस मौजूद होते हैं। पर आबू ने स्वयंवर के टास्क को किंगफेंग को ध्यान में रखकर डिसाइड किया होता है, जिसमें फर्स्ट राउंड में सभी प्रिंस को एक पत्थर अपने ऊपर रखना था, जिसे आबू हथौड़े से तोड़ती है। इस टास्क के बाद बस लीफू, जेंगली और किंगफेंग ही सलामत बचते हैं। दूसरा टास्क एक लिमिटेड टाइम में दो अलग कलर के बीन्स को अलग करना होता है और इस टास्क को बस जेंगली और किंगफेंग ही पार कर पाते हैं, क्योंकि लीफू कलर ब्लाइंड होता है। तीसरे टास्क में बचे हुए दोनों कैंडिडेट्स को आबू के हाथों बनाए गए पोर्क बेली स्टू खाने होते हैं, जो कि ऑफ कोर्स बस किंगफेंग ही कर सकता था। किंगफेंग इस टास्क को पूरा करके आबू का फियांसी बन जाता है और जेंगली उसे हार कर मन ही मन गुस्से से भर जाता है और किंगफेंग से बदला लेने की सोचने लगता है। तभी उसके पास नेशनल टीचर आते हैं और उसे एक क्रेन पेंटिंग किंग की बर्थडे पर गिफ्ट देने के लिए देते हैं। जेंगली अपने सर्वेंट से उस पेंटिंग को स्टोर रूम में रखने के लिए कहता है।
इधर जियाओ सैंग के पास फेक डोंग गुआन आता है और उससे कहता है कि तुम्हारे पास जंगली से बदला लेने के लिए एक अच्छा मौका है। फिर वो उसे प्रिंसेस आयु का एक पोस्टर देकर उसे जंगली की क्रेन पेंटिंग से बदलने के लिए कहता है। इस पर जियाओ सैंग एग्री हो जाता है और वो चुपके से स्टोर रूम में जाकर पेंटिंग एक्सचेंज कर देता है। फिर किंग के बर्थडे वाले दिन राज दरबार में एक दावत समारोह होता है। इसमें डोंग गुआन स्टेट टीचर के तौर पर आता है। किंग सबको बताते हैं कि डोंग गुआन हमारे तैंग एम्पायर को सर्व करना चाहते थे, इसीलिए मैंने इन्हें स्टेट टीचर बना दिया। थोड़ी देर पार्टी चलने के बाद सभी किंग और एम्प्रेस को अपना गिफ्ट देने लगते हैं। लीफू किंग को बताता है कि वो किंग के लिए एक टावर बनवाएगा जो कि बिना किसी फ्यूल के पूरे चंगान कैपिटल को रोशनी देगा। लीफू उस टावर को टावर ऑफ हेवन कहता है। किंग उसका आइडिया सुनकर ज्यादा खुश नहीं होते, पर उन्हें उससे कोई प्रॉब्लम भी नहीं थी। इसके बाद जंगली अपनी पेंटिंग लेकर आता है, जिसे देखकर जियाओ सैंग चौकन्ना होकर देखने लगता है। आबू को वो काफी सस्पिशियस लगता है और वो उसके पास जाकर पूछताछ करने लगती है, पर जियाओ सैंग उसे कुछ नहीं बताता। इधर जंगली जैसे ही पेंटिंग को ओपन करता है, उसे देखकर क्वीन मदर भड़क उठती हैं, क्योंकि वो पेंटिंग प्रिंसेस आयु की थी जो कि उनकी सौतन थी और जिससे वो बेहद नफरत करती थी। क्वीन का गुस्सा देखकर किंग भी उनकी हाँ में हाँ मिलाते हुए जंगली पर गुस्सा दिखाते हैं और उसे ऐसा गिफ्ट राज दरबार में पेश करने के जुर्म में उसी के कमरे में नजर बंद रखने की सजा देते हैं। इसे सुनकर लीफू को बहुत मजा आता है। इसके बाद क्वीन मदर नेशनल टीचर को बुलाकर पूछताछ करती हैं। एक्चुअली वो ये जानना चाहती थी कि क्या जंगली ने जानबूझकर प्रिंसेस आयु की पेंटिंग किंग को गिफ्ट के तौर पर पेश की थी। नेशनल टीचर उन्हें ये बताते हैं कि जंगली किंग को एक क्रेन पेंटिंग देने वाला था, पर किसी ने उसे फंसाया है और उसकी पेंटिंग चेंज कर दी है। इस बात को सुनकर क्वीन मदर सोच में पड़ जाती हैं। वो डिसाइड नहीं कर पा रही होती कि क्या सही है क्या नहीं। यहीं ये पार्ट एंड होता है। तो दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हैं कि कहानी में आगे क्या हुआ तो बने रहिए मेरे साथ। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon पर क्लिक कर लीजिए ताकि आपको हमारे आने वाली videos की इंस्टेंट नोटिफिकेशंस मिलती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.